Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब हमेशा की तरह बहुत ही अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आज का वीडियो होने वाला है दिवाली स्पेशल फेशियल। और ये भी मैं आपको बताना चाहूँगी कि जितने वीडियो मैंने डाले हैं आज तक यूट्यूब पे, उनमें से सबसे अलग, सबसे इफेक्टिव और सबसे ज़्यादा स्पेशल फेशियल मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखें। अगर आपकी स्किन पे दाग धब्बे हैं, स्किन पे ग्लो नहीं है, डल डार्क और आपकी स्किन डैमेज हो चुकी है तो। और गाइज वीडियो शुरू करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर करो गाइज, आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो चलो आई होप आपने लाइक कर दिया होगा। तो देखो सबसे पहला स्टेप में मैंने क्या किया है, एक चम्मच मैंने लिया है दही और उसमें मैं मिलाऊंगी हल्का सा कोकोनट ऑयल। अगर आपको कोकोनट ऑयल नहीं लगाना है तो आप इसमें मार्केट का जो बना हुआ एलोवेरा जेल होता है वो भी ले सकते हो, या फिर आपको एलोवेरा लीव्स सूट करते हैं तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आज का ये फेशियल स्किन ड्राई वालों के लिए स्पेशल होने वाला है, ठीक है। तो देखो इसको आपको पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई करके दो से तीन मिनट तक आपको मसाज करनी है जेंटली। ओवरऑल फेस पर आपको अच्छे से अप्लाई कर लेना है। और आज जो मैं फेशियल के स्टेप करूंगी वो भी आपको देखना है, अच्छे से देखें, पूरा देखें, तभी आप इसको अच्छे से सीख पाओगे और करोगे। देखो गाइस, आप ना क्या करते हो, वीडियोस बहुत सारे देखते हो और करते क्या हो, कुछ भी नहीं, क्योंकि आप भूल ही जाते हो कि हमें करना क्या था एग्जैक्ट। सही बोल रही हूँ ना मैं? तो देखो बहुत ही सिंपल चीज़ें आज मैं सभी आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। पहले स्टेप में मैंने लिया है कोकोनट ऑयल और दही, दोनों को मिला के अपने फेस पर अप्लाई करूंगी और मसाज करूंगी दो से तीन मिनट तक, जिससे क्या होगा कि आपकी स्किन पे जो फाइन लाइंस बने हुए हैं, रिंकल्स बने हुए हैं, वो सब मिटेंगे, स्किन टाइट होगी। देखो गाइस, अगर चेहरे पर लाइंस हो जाते हैं ना तो बहुत ज़्यादा गंदा दिखता है, वो बाद में धीरे धीरे वो झुर्रियाँ जैसा फील होने लगेगा कि आपकी स्किन पे झुर्रियाँ हो गई हैं। और आज का facial skin tightening, skin brightening, skin glowing के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो देखो इस तरीके से आपको मसाज कर लेनी है दो से तीन मिनट तक। और दोस्तों अगर आपकी स्किन पे छोटे छोटे ब्लैक ब्लैक डॉट्स हो गए हैं या फिर नोज के पास ब्लैक हेड्स हो गए हैं तो ये सारे स्टेप आप ज़रूर करना, जिससे क्या होगा कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करेगी। देखो इस तरीके से अगर आप चिन पे मसाज करते हैं तो आपका चिन एरिया बहुत अच्छे से शेप में रहेगा, डबल चिन आपको नहीं होगा। और अगर हमारा चिन शेप में होता है तो हमारी स्किन बहुत ज़्यादा यंग लगती है, क्योंकि हमारा एज हमारा चेहरा ही बताता है। और गाइस सर्दी होने की वजह से आवाज़ थोड़ा भारी हो गया है, तो प्लीज़ इसको आप इग्नोर करना।
इस तरीके से आपको स्टेप करनी है। देखो लिप के अराउंड इस तरीके से करोगे तो जो आपके लाफिंग लाइन बने होंगे वो मिटेंगे और नोज़ के पास इस तरीके से आपको फिंगर की हेल्प से अपने ब्लैक हेड्स के पास इस तरीके से करना है, जिससे आपके ब्लैक हेड्स फूलेंगे धीरे धीरे और वो रिमूव अच्छे से होंगे। सारे स्टेप आप अच्छे से ध्यान देखें, ध्यान से देखें और करें भी। जब आप इसको करोगे ना दोस्तों तो इतना ज़्यादा इफेक्टिव, इतना ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा ना कि आप खुद से मेरे चैनल पर आकर कमेंट ज़रूर करोगे। और मैं चाहती हूँ कि आपको इसको, इस फेशियल को करने के बाद जो भी रिजल्ट मिले, जैसा मिले, मेरे चैनल पर आकर आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि यहाँ लोग कमेंट पढ़ते ही हैं गाइस, और जिससे कि और लोगों को हेल्प मिल सके। तो इस तरीके से अगर आप फिंगर टिप की हेल्प से टैपिंग करोगे फेस पर तो आपके चेहरे की ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और ब्लड सर्कुलेशन काफ़ी अच्छा होता है जब हमारे फेस का, तो फेस ग्लो करता है गाइस। फोरहेड पे बहुत ज़्यादा लाइंस बन जाते हैं, धूप में जब हम निकलते हैं तो हमारी आंखें ऐसे सिकुड़ जाती है, जिसके वजह से आंखों के अराउंड फोरहेड पे लाइंस बन जाते हैं जो बहुत ज़्यादा गंदा दिखता है। और ये सारे स्टेप अगर आप करोगे तो आपके फोरहेड से लाइन मिटेंगे, स्किन टाइट होगी एंड ब्राइट होगी। तो देखिए इस तरीके से आपको दो से तीन मिनट तक मसाज करने के बाद एक गीले टॉवल की हेल्प से आप इसको रिमूव कर लेना। एंड अभी मेरा मसाज ख़त्म नहीं हुआ है क्योंकि मैं सोच रही हूँ जब मैं कर ही रही हूँ तो थोड़े अच्छे से कर लूँ। और इस फेशियल को आप शादी पार्टी में जाने से पहले भी कर सकते हैं, पंद्रह बीस मिनट पहले कर लें। उसके बाद जब आप मेकअप करेंगे ना, आपका मेकअप बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस, बहुत ज़्यादा नेचुरल लगेगा, क्योंकि अभी शादियों का भी सीजन स्टार्ट हो रहा है, तो आप ये वाला फेशियल कर सकते हैं कोई मेकअप करने से पहले। अगर आपकी स्किन पे दाग धब्बे हैं, कालापन है, सांवलापन है, कितनी भी आपकी स्किन पे पुराने से पुराने डेड स्किन है जो रिमूव नहीं हो रही है, तो आज का फेशियल आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है दोस्तों। और देखो आंखों के पास जो हमारे रिंकल हो जाते हैं ना, वो इस तरीके से स्टेप करोगे तो वो रिमूव होंगे। तो दो से तीन मिनट तक मैंने मसाज कर लिया है। अब इसको मैं गीले टॉवल की हेल्प से रिमूव करूंगी। बहुत ही जेंटली पोंछना है आपको, ज़्यादा फेस को रगड़ना नहीं है दोस्तों। ज़्यादा रगड़ने से आपका जो फेस की स्किन होती है वो पतली हो सकती है, और अगर स्किन पतली होगी तो वो और ज़्यादा लटकने लगेगी एंड झाइयाँ होने का खतरा बढ़ जाता है। तो जो भी रेमेडीज़ आप यूज़ करें बहुत ही जेंटली। तो सेकेंड स्टेप में हमें क्या करना है, पैक बनाना है। और आज का ये जो पैक है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव एंड बहुत ज़्यादा काम का है गाइस। तो देखो अगर आपको कॉफ़ी पाउडर सूट नहीं करता है ना, तो आप कॉफ़ी पाउडर के जगह हल्दी पाउडर को ही एज अ कॉफ़ी पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। बिल्कुल इस तरीके से आपको एक पैन पे हल्दी पाउडर को थोड़ा सा ब्राउन कर लेना है, बिल्कुल चॉकलेट का तरह हो जाएगा, आप देख सकते हैं। एंड उसको आपको एक बॉल में ले लेना है और उसमें दूसरी चीज़ हम डालेंगे वो है हनी। और गाइज हनी अगर आप अपने फेस पर लगा रहे हो ना, तो ये ध्यान देना है कि आप जो भी हनी अपने फेस पर लगाएं वो बिल्कुल ओरिजिनल होनी चाहिए, अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। ऑर्गेनिक हनी अगर आपके पास है तब तो बहुत ही अच्छा है, नहीं है तो आप कोई अच्छी क्वालिटी का ले सकते हो। और साथ में मैंने मिलाया है ओट्स का पाउडर, ये आपको मार्केट में मिल जाएगा ईजिली।
तो इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है एंड इसको पेस्ट बनाने के लिए मैंने लिया है रोज़ वाटर। अगर आपको रोज़ वाटर सूट नहीं करता है तो आप कच्चा दूध या सिर्फ पानी से, प्लेन वाटर से भी इसको मिक्स करके पेस्ट बना सकते हो। तो देखो अच्छा सा एक पेस्ट तैयार हो गया है। अब इसको अपने पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई करना है गाइस। रोज़ वाटर की हेल्प से आप इसको एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लें। बहुत ज़्यादा गाढ़ा एंड बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है आपको, स्मूथ सा पेस्ट आपको तैयार कर लेना है। अगर आपको रोज़ वाटर सूट नहीं करता है गाइस तो आप सिंपल प्लेन वाटर से भी इसको मिक्स कर सकते हैं, या आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसको मिल्क से भी मिक्स कर सकते हैं। और इसको ओवरऑल फेस पर आपको अच्छे तरीके से लगा लेना है। देखो बिल्कुल लग रहा है जैसे मैं कि कॉफ़ी लगा रही हूँ। जब इसको रिमूव करूँगी ना आप हैरान हो जाओगे मेरी स्किन देखकर। मेरी स्किन तो छोड़ो, आप जब इसको आप जब इसको यूज़ करोगे ना और जब इसको रिमूव करोगे तो आप खुद भी हैरान हो जाओगे। और इस फेशियल को ना आपको वीक में सिर्फ एक बार करना है, ठीक है। ऐसे भी हमारे पास टाइम नहीं होता है, रोज़ रोज़ हम क्या ही करेंगे। तो आज का फेशियल है वीक में एक बार करने वाला। देखो सूख गया है बहुत अच्छे तरीके से। अब इसको क्या करेंगे ना, हम गीला कर लेंगे। तो पानी से आप इस तरीके से थपथपाते हुए फेस पे अपने हाथों से गीला कर लेना है आपको अपने पैक को, और फिर इसको रिमूव करना है। रिमूव करते ही आपकी स्किन की जितनी डेड स्किन होगी, स्किन की जितनी गंदगी होगी, कालापन होगा, वो सब रिमूव होने वाला है गाइस। आप इसको करना, उसके बाद ही आप मेरे पे यकीन कर पाओगे। मुझे पता है होम रेमेडीज़ पे आप लोग भरोसा नहीं करते हो, पर जब करना स्टार्ट करोगे तो ही तो भरोसा कर पाओगे दोस्तों। तो देखो मेरी स्किन जो है वो कितना ज़्यादा क्लीन लग रही है, ब्राइट लग रही है। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.